Hello everyone, welcome to Meridian Overseas. तो सिर्फ F1 स्टूडेंट वीज़ा मिलने से आपको यूएस में गारंटी एंट्री नहीं मिलती है। आपको एक और इंटरव्यू फेस करना पड़ता है, आपको एक और ऑफिसर को फेस करना पड़ता है। रुकिए रुकिए, और भी चीज़ें हैं। तो क्या होता है, सबसे पहले आपका F1 स्टूडेंट वीज़ा मिल जाता है, फिर आप फ्लाइट्स की टिकट बुक कराते हैं एंड जो आपकी सबसे पहले लैंडिंग जहाँ होती है, जहाँ भी जिस भी एयरपोर्ट पे आप सबसे पहले लैंड करते हैं उसे कहते हैं POE या फिर पोर्ट ऑफ एंट्री। वहाँ आप एक ऑफिसर को फेस करते हैं जो कि होते हैं हमारे CBP ऑफिसर। तो ये जो CBP ऑफिसर होता है इनके साथ आपका एक और इंटरव्यू होता है जो कम से कम 5 से 10 मिनट चलता है। तो इन ऑफिसर से फेस करने के लिए या फिर वो इंटरव्यू को फेस करने के लिए क्या कुछ तैयारी होती है, आज हम उनके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहली चीज़, जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं उनको पूरा एक लिस्ट बना लें, डॉक्यूमेंट्स पूरे प्रॉपर रखें और उनको हैंडी रखें। अगर वो जैसे कि जनरली वो आपसे I twenty पूछते हैं तो अगर आप आई ट्वेंटी वो पूछते हैं ताकि आप उन्हें दे सकें। नेक्स्ट, कुछ क्वेश्चंस भी वो आपसे पूछते हैं कि जैसे कि आपका स्कूल कौन सा है, आपके डेजिग्नेटेड स्कूल काउंसलर कौन है, या फिर आपकी फंडिंग कौन कर रहा है। तो ये कुछ बेसिक क्वेश्चंस हैं जिनको आपको genuinely and calmly and confidently reply करना होता है। तो ये कुछ प्रोसेस होता है आपके सेकेंड इंटरव्यू में। तो अभी जो स्टूडेंट्स फॉल 23 के लिए एप्लीकेशन सबमिट करना चाहते हैं वो और लेट ना करें। अगर आप सोच रहे हैं कि हम फरवरी में अप्लाई करेंगे, हम मार्च में अप्लाई करेंगे, तो सी देखो क्या होता है, अप्रैल में अगर आपके वीज़ा स्लॉट्स खुल जाते हैं तो आपको पहले ही आई ट्वेंटी अपनी रेडी रखनी होगी ताकि आपको स्लॉट्स बुक कर सकें, क्योंकि मेजरली अभी जो यूएस में इशू हो रहा है वो है स्लॉट्स नहीं मिल पाते हैं। तो अगर आप जल्दी एप्लीकेशन कर लेंगे, जल्दी अपनी आई ट्वेंटी, जल्दी अपना वीज़ा प्रोसेस रेडी रखेंगे तो आप फटाफट से अपने स्लॉट्स बुक कर सकते हैं। तो अगर आप भी फॉल 23 के लिए अपनी एप्लीकेशन सबमिट करना चाहते हैं या फिर आपके कुछ डॉक्यूमेंट्स मिसिंग हैं या कुछ क्वेरीज हैं या फिर आप अभी डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कब आपको अप्लाई करना चाहिए, तो आप अपनी क्वेरी आप मुझे मेल कर सकते हैं application02@meridian.org पे, या फिर आप ऑनलाइन काउंसलिंग के लिए फ्री सेशन के लिए आप हमारी वेबसाइट भी विजिट कर सकते हैं। और अगर आप हमसे फेस टू फेस मिलना चाहते हो तो आप हमारी किसी ब्रांच में भी विजिट कर सकते हैं। ऐसे ही रेगुलर अपडेट्स के लिए, रेगुलर इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें and press the bell icon. So मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.